आज मॉर्निंग से ही मुझे मैक्सिमम फाउंडर्स के कॉल एंड मैसेज रिसीव हो रहे हैं कि सूरज जी मेरा इकोसिस्टम लॉगिन नहीं हो रहा है। एंड अगर लॉगिन भी होता है तो काफ़ी देर में लॉगिन होता है। लॉगिन करने के बाद अगर हम किसी फीचर को यूज़ करते हैं इकोसिस्टम में या फिर किसी ऑप्शन को यूज़ करते हैं तो वो भी काफ़ी स्लो में चल रहा है। मीन्स अकाउंट लॉगिन की रिगार्डिंग इस समय प्रॉब्लम बनी हुई है। सो मैं आपको बताना चाहता हूँ फ्रेंड्स, डेफिनेटली ये आपकी अकेले की प्रॉब्लम नहीं है, ये हम सभी की प्रॉब्लम है। मीन्स हम सभी का अकाउंट इकोसिस्टम अकाउंट लॉगिन करने की रिगार्डिंग जो प्रॉब्लम है ये बनी हुई है। और इस समय रिसेंटली यानी कि जिस टाइम पर मैं ये आइडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ उस समय की बात करें, the site is currently under maintenance. तो ये घबराने वाली बात नहीं है फ्रेंड्स, राइट। यहाँ पे ये प्रॉब्लम नहीं है, ये प्रोसेस है किसी भी नए फीचर्स को, नए ऑप्शन को इकोसिस्टम में ऐड करने का। मींस जो वेबसाइट होती है जब भी उसमें कुछ चेंजेस करना होता है, मींस कुछ नई चीज़ें ऐड करनी होती हैं, फीचर्स हो गया ऐड करना, या फिर कुछ इंटीग्रेट करना हो गया, या फिर उसमें कुछ चेंज करना हो गया, तो जब भी ये प्रोसेस होता है तो ऐसे समय में कोई भी वेबसाइट अंडर मेंटेनेंस रह सकती है फ्रेंड्स। तो यहाँ पर हमें घबराने की ज़रूरत नहीं, ये कोई प्रॉब्लम नहीं है, राइट। यहाँ पर हमें खुश होने की ज़रूरत है क्योंकि नए चेंजेस इकोसिस्टम में हम सभी को देखने को मिल सकते हैं कुछ ही घंटों के अंदर। कुछ नए फीचर्स हो सकते हैं या फिर कुछ चेंजेस हो सकते हैं, या फिर अगर इकोसिस्टम में जो प्रॉब्लम रही होगी वो प्रॉब्लम दूर हो जाएगी, तो कुछ ना कुछ चेंजेस हमें इकोसिस्टम में ज़रूर देखने को मिलेंगे। और इस समय the site is currently under maintenance जो दिखा रहा है, तो मे बी ये एक घंटे के अंदर या फिर दो घंटे, तीन घंटे, चार घंटे, छः घंटे, सो कुछ टाइम यहाँ पे लग सकता है। सो ये कुछ ही घंटों के अंदर जो हमारी वेबसाइट है वो ओके हो जाएगी। मीन्स इकोसिस्टम में अगर कुछ नए फीचर्स ऐड हो रहे होंगे, इंटीग्रेट हो रहे होंगे, या फिर कुछ चेंजेस हो रहे होंगे, या फिर इकोसिस्टम में जो प्रॉब्लम्स हैं अगर वो दूर हो रही होंगी, तो ये सारी चीज़ें अंडर मेंटेनेंस के बाहर आते ही इकोसिस्टम में हम सभी को दिखाई देंगे। मीन्स कुछ ना कुछ नए चेंजेस इकोसिस्टम में हम सभी को दिखाई दे सकते हैं कुछ घंटों के बाद। सो प्लीज़ वेट कीजिए। ये जो अकाउंट लॉगिन के रिगार्डिंग अभी प्रॉब्लम है, मॉर्निंग से ये प्रॉब्लम है, तो ये जस्ट प्रॉब्लम नहीं है फ्रेंड, ये एक सॉल्यूशन है पर्टिकुलर वेबसाइट में कोई भी नया फीचर या ऑप्शन ऐड करने का। और जब भी ये प्रोसेस होता है डेफिनेटली यहाँ पर वेबसाइट कुछ घंटों के लिए अंडर मेंटेनेंस में रह सकती है और कुछ घंटों के बाद डेफिनेटली सारी चीज़ें ओके होने के बाद उस वेबसाइट को आप एक्सेस कर पाएंगे। सो थोड़ा सा वेट कीजिए, मुझे उम्मीद है कुछ घंटों के बाद डेफिनेटली, या हो सकता है आधे घंटे बाद, एक घंटे बाद, दो घंटे बाद, तीन घंटे बाद, कभी भी हमारा वेबसाइट वापस आएगा एंड हम लोग अच्छे से वेबसाइट को यूज़ कर पाएंगे। एंड मुझे उम्मीद है कुछ ना कुछ नए चेंजेस या फिर नए फीचर्स, अपडेट, ऑप्शंस हमें इकोसिस्टम में दिखाई दे सकते हैं। सो प्लीज़ वेट कीजिए एंड अगेन चेक करते रहिएगा फ्रेंड्स।